haryana board के 10वीं और 12वीं कक्षा के ओपन और रेगुलर के छात्र जिन्होंने reappear improvement additional subject ctp या ईआईओपी के लिए फार्म भरे थे, जिनके एग्ज़ाम 16 अक्टूबर से शुरू हैं, इन सभी छात्रों के लिए अच्छी खबर ये है कि आपके admit card haryana board ने जारी कर दिए हैं। और आज मैं आपको इस वीडियो के अंदर ये बताऊंगा कि आपको अपना admit card यानी कि रोल नंबर कैसे डाउनलोड करना है और साथ ही साथ जो इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शन है जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए, नहीं तो आपको जो है एग्ज़ाम के टाइम पर स्कूल के अंदर प्रवेश करने की अनुमति नहीं दी जाएगी। यानी कि कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो आपको admit card के साथ करना ज़रूरी है, वो सारी डिटेल मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। वीडियो को पूरी देखें ताकि आपको पता लगे कि आपको admit card के साथ जो है कौन सी ज़रूरी चीज़ें करनी है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल के बटन के ऊपर क्लिक कर ले ताकि जब नेक्स्ट वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। अब मैं आपको पहले इंस्ट्रक्शन बताता हूँ कि कौन सी चीज़ें जो है admit card से संबंधित ज़रूरी हैं जो आपको करनी है। जैसा कि आप देख सकते हैं, ये haryana board द्वारा जारी किया गया प्रेस नोट है, आपके रोल नंबर से ही संबंधित है। जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं वो मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ। परीक्षार्थी द्वारा ए फोर साइज़ पेपर पर रंगीन प्रवेश पत्र डाउनलोड किया जाना आवश्यक है, यानी कि जो आपको फ़ोटोकॉपी निकलवानी है वो कलर होनी चाहिए, ब्लैक एंड वाइट नहीं निकलवानी है। प्रवेश पत्र का रंगीन प्रिंट लेने उपरांत विवरण भलीभांति चेक कर ले, यानी कि रंगीन फ़ोटोकॉपी निकलवाने के बाद जितनी भी डिटेल है आपकी वो सारी डिटेल आपको चेक करनी है। यदि विवरणों में कोई त्रुटि है, यानी कि अगर कोई गड़बड़ है नाम में या कोई स्पेलिंग में मिस्टेक है, तो परीक्षा परीक्षाएं आरंभ होने से पूर्व बोर्ड कार्यालय में संपर्क करते हुए विवरण में शुद्धि करवा लें, यानी कि बोर्ड में जाना है और आपको जो गलतियां हैं वो ठीक करवानी है। बाद में कोई त्रुटि ठीक करवाने बारे दिए गए प्रतिवेदन पर विचार नहीं किया जाएगा, यानी कि बाद में इस चीज़ के ऊपर कोई विचार नहीं किया जाएगा। यदि किसी परीक्षार्थी का अनुक्रमांक किसी कारण से रोका गया है, मान लीजिए किसी छात्र का जो है रोल नंबर अगर डाउनलोड नहीं हो रहा है, तो वे परीक्षार्थी किसी भी कार्य दिवस में बोर्ड कार्यालय में व्यक्तिगत तौर पर उपस्थित होकर वांछित दस्तावेज उपलब्ध करवाते हुए अपना प्रवेश पत्र जारी करवा सकते हैं। यानी कि ऐसा छात्र जिनकी जिसका रोल नंबर अगर डाउनलोड नहीं हो रहा है तो उसको haryana board जाना पड़ेगा, वहाँ पर जो डॉक्यूमेंट बोर्ड मांगेगा वो डॉक्यूमेंट आपको देने होंगे और उसके बाद आप अपना जो प्रवेश पत्र है, admit card है, वो जारी करवा सकते हैं। और दिव्यांग परीक्षार्थी यानी कि फिजिकली जो चैलेंज्ड छात्र हैं उनके लिए अगर राइटर की ज़रूरत है तो उसके लिए भी अनुमति लेना बोर्ड से ज़रूरी है। उसके बाद जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं वो यहाँ पर दी गई हैं। परीक्षा के अंदर परिवर्तन की अनुमति नहीं होगी, यानी कि आप अपना सेंटर चेंज नहीं करवा सकते हैं। परीक्षार्थी अपने प्रवेश पत्र पर पासपोर्ट साइज रंगीन फ़ोटो जो आवेदन करते समय स्कैन किया गया था उसे चिपकाकर फ़ोटो तथा प्रवेश पत्र को किसी सरकारी गैर सरकारी मान्यता प्राप्त विद्यालय के प्राचार्य, मुख्याध्यापक या किसी राजपत्रित अधिकारी से स्थापित करवाना सुनिश्चित करें। यानी कि यहाँ पर यह बताया गया है कि जब आपने फार्म भरवाया था तो फार्म भरवाते टाइम जो आपने पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो स्कैन करवाया था, वही फ़ोटो जो है आपको admit card पर चिपकाना है, यानी कि लगाना है। और फिर उस फ़ोटो को और उस admit card को किसी भी स्कूल में जाके प्रिंसिपल से या फिर हेडमास्टर से उसको अटेस्टेड भी करवाना है। उसके बाद अगली चीज़ ये है, विद्यार्थी का परीक्षा आरंभ होने से 30 मिनट पूर्व परीक्षा केंद्र पर पहुंचना अनिवार्य है, यानी कि आधा घंटा पहले आपको सेंटर पर पहुंचना होगा। प्रवेश पत्र को लेमिनेशन ना करवाएं क्योंकि प्रवेश पत्र पर तिथि अनुसार परीक्षार्थी एवं पर्यवेक्षक के हस्ताक्षर होंगे, यानी कि जो टीचर है और जो स्टूडेंट है उसके admit card के ऊपर साइन होंगे, तो जो admit card है उसके ऊपर लेमिनेशन ना करवाएं। परीक्षा केंद्र पर मूल पहचान पत्र, आधार कार्ड साथ लेकर जाए, यानी कि आधार कार्ड आपको साथ में लेके जाना है एग्ज़ाम के टाइम पर। परीक्षार्थी अपने आईडी कार्ड, मूल आधार कार्ड सहित परीक्षा केंद्र पर आएँ। प्रत्येक परीक्षार्थी आधार कार्ड को वर्तमान अनुसार अपडेट करवाना सुनिश्चित करें, यानी कि आपका जो आधार कार्ड हो वो अपडेटेड हो। बिना अपडेशन के परीक्षा केंद्र में प्रवेश की अनुमति नहीं होगी, जिसके लिए परीक्षार्थी स्वयं जिम्मेदार होगा। और उसके अलावा जो है कोई भी जो गैजेट है, स्मार्ट वॉच है, कैलकुलेटर है या फिर मोबाइल है, आप स्कूल में सेंटर पर लेकर नहीं जा सकते। तो ये इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शन थी आपके admit card से संबंधित जो आपको करनी होगी। उसके बाद अब मैं आपको बताता हूँ कि आपको कैसे admit card डाउनलोड करना है। admit card डाउनलोड करने के लिए आपको सबसे पहले गूगल में जाना है और गूगल में जाके सर्च में hbse लिख के सर्च कर दें। जैसे ही आप सर्च करेंगे आपके सामने सर्च रिजल्ट आ जाएगा और सर्च रिजल्ट में यहाँ पर लिंक दिया गया है board of school education Haryana Bhiwani. इस लिंक के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने नेक्स्ट पेज आएगा और यहाँ पर इस पेज के ऊपर जो मेन वेबसाइट लिखा हुआ है इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे haryana board की जो आधिकारिक वेबसाइट है, मुख्य वेबसाइट, वो ओपन होकर आपके सामने आ जाएगी। और यहाँ पर अगर आप मोबाइल में अपना admit card डाउनलोड कर रहे हैं तो स्क्रॉल करते हुए नीचे की तरफ जाना है। नीचे की तरफ जाने के बाद आपको ये लिंक दिखाई देगा, admit card live secondary senior secondary exam open. जो छात्र ओपन के हैं वो इस लिंक के ऊपर क्लिक करेंगे और जो रेगुलर के छात्र हैं वो इस लिंक के ऊपर क्लिक करेंगे। हम रेगुलर वाले के ऊपर क्लिक करते हैं। जैसे ही इसके ऊपर क्लिक करेंगे आपके सामने नेक्स्ट पेज आएगा और इस पेज के ऊपर यहाँ पर जो इंस्ट्रक्शन दी गई हैं इनको पढ़ लीजिए। Download admit card for partial improvement, additional, full improvement, enter roll number और रजिस्ट्रेशन नंबर।
तो यहाँ पर ये बताया गया है कि आपको अपना admit card डाउनलोड करने के लिए या तो आप अपना पुराना रोल नंबर डालें या फिर अगर रोल नंबर नहीं है तो फार्म भरवाते टाइम आपके फार्म के ऊपर एक रजिस्ट्रेशन नंबर लिखा होगा, वो रजिस्ट्रेशन नंबर लिख कर जो है टाइप कर कर आप अपना रोल नंबर डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर ये दोनों ही चीज़ें आपके पास नहीं हैं तो इस केस में आपको क्या करना है कि आपको अपना नाम, फादर नेम और मदर नेम जो है स्कूल रिकॉर्ड के अंदर सेम वही स्पेलिंग के साथ आपको अपना जो है डिटेल डालनी होगी और उसके बाद आपका admit card डाउनलोड हो जाएगा, डाउनलोड हो जाएगा। यहाँ पर जो रोल नंबर है, पिछला रोल नंबर, यहाँ पर रोल नंबर डालें। उसके बाद किसी भी बाकी डिटेल को फिल करने की आपको ज़रूरत नहीं है और सर्च के ऊपर क्लिक कर दें। और अगर आपके पास रोल नंबर नहीं है तो आपको रजिस्ट, अगर आपके पास रजिस्ट्रेशन नंबर है तो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर डालें और सर्च कर दें तो भी आपका रोल नंबर जो है, admit card जो है डाउनलोड हो जाएगा। और अगर ये दोनों ही चीज़ नहीं है तो फिर आपको अपना नाम लिखना है, इसके सामने यहाँ पर फादर नेम लिखना है और फिर मदर नेम लिखना है और उसके बाद फिर सर्च के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही सर्च, इस सर्च के ऊपर आप क्लिक करेंगे तो आपका जो रोल नंबर है वो डाउनलोड हो जाएगा, यानी कि डाउनलोड करने का ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा। डाउनलोड के पे क्लिक करें और आपका रोल नंबर डाउनलोड हो जाएगा। तो इस प्रकार से जो है आप अपना admit card डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल के बटन के ऊपर क्लिक कर ले ताकि जब नेक्स्ट वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए।